18 दिसंबर बड़ा शनिवार, 32वीं मार्गशीर्ष पूर्णिमा बना शुभ संयोग। पीपल पर चढ़ाते यह एक चीज, होगा सभी परेशानियों का अंत। आपके पितृ करेंगे आपको मालामाल। ओम गणेश श्री महागणेशाय नमः। radhe radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मार्गशीर्ष का पवित्र माह चल रहा है। मार्गशीर्ष मास भगवान श्री कृष्ण को समर्पित होता है। इस माह को भगवान श्री कृष्ण का स्वरूप माना जाता है। इस माह में की गई व्रत और पूजा अन्य माह की तुलना में कई गुना अधिक पुण्य फलदायी होती हैं। मार्गशीर्ष मास का वैसे तो हर दिन ही खास होता है, लेकिन पुराणों में मार्गशीर्ष मास की पूर्णिमा का विशेष महत्व बताया गया है। मान्यताओं के अनुसार इस पूर्णिमा पर पवित्र नदी में स्नान करने, दान पुण्य करने, पूजा व्रत करने और उपाय करने से अन्य पूर्णिमा की तुलना में 32 गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। इसलिए इस पूर्णिमा को शास्त्रों में 32वीं पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इस पूर्णिमा के दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करने से समस्त पापों का नाश हो जाता है और कष्टों से छुटकारा मिलता है। मार्गशीर्ष पूर्णिमा पर पितरों की आत्मा की शांति के लिए दान पुण्य करना और तर्पण श्राद्ध करने का भी विधान है। इस दिन पितरों की आत्मा की शांति और पितरों की प्रसन्नता के लिए दान पुण्य करने से कई गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है और पितृ अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, एकादशी तिथि भगवान श्री हरि विष्णु को अत्यधिक प्रिय है। इसी प्रकार पूर्णिमा तिथि मां लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है। पूर्णिमा तिथि पर मां लक्ष्मी का वास पीपल के वृक्ष में होता है और मार्गशीर्ष पूर्णिमा पर पीपल के वृक्ष में ही पितरों का वास होता है। और इस बार की मार्गशीर्ष पूर्णिमा शनिवार के दिन है और शनिवार के दिन विशेष रूप से पीपल वृक्ष का पूजन किया जाता है। इसलिए इस बार की मार्गशीर्ष पूर्णिमा पर आप सभी भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए और जीवन में चली आ रही समस्याओं को दूर करने के लिए पीपल वृक्ष का पूजन अवश्य ही करें। दोस्तों, इस बार मार्गशीर्ष पूर्णिमा तिथि को लेकर थोड़ा कंफ्यूजन भी है, क्योंकि इस बार यह तिथि 18 दिसंबर की सुबह 7:24 पर शुरू होगी और 19 दिसंबर की सुबह 10:05 पर समाप्त होगी।
पूर्णिमा का चांद तो 18 दिसंबर की रात को देखा जाएगा, इसलिए पूर्णिमा 18 दिसंबर को भी है और 19 दिसंबर को उदय तिथि यानी कि जब सूर्य उदय होंगे उस समय पूर्णिमा तिथि होगी, इसलिए इस बार 19 दिसंबर को भी पूर्णिमा है। लेकिन पीपल वृक्ष का पूजन इस पूर्णिमा पर आपको 18 दिसंबर शनिवार के इस शुभ संयोग पर ही करना है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप इस पूर्णिमा पर पीपल वृक्ष पर चढ़ा देते हैं तो इससे आपको भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही अपने पितरों की भी असीम कृपा प्राप्त होगी। पितरों को भी कष्टों से मुक्ति मिलेगी, पितृ प्रसन्न होंगे, जिससे पितृदोष से छुटकारा मिलेगा और जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाएगी। साथ ही शनि देव से संबंधित दोषों से भी आपको राहत मिलेगी। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। पूर्णिमा के दिन सुबह उठकर स्नान आदि करने के पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अब आप एक लोटे में शुद्ध जल लें। इस जल में अगर आपके घर गंगा जल है तो थोड़ा सा गंगा जल आप इस जल में मिला दें और इस जल में आपको थोड़ा सा कच्चा दूध डालना है। दूध इतना डालना है कि बस जल जो है वह सफेद रंग का हो जाए। दूध मां लक्ष्मी और पितरों को अत्यधिक प्रिय होता है और दूध चंद्रमा का भी कारक होता है। पूर्णिमा का दिन चंद्रदेव को भी समर्पित होता है, इसलिए इस जल में आपको दूध मिलाना है और इसमें अब आपको थोड़ी सी शक्कर मिलानी है जिससे यह जल मीठा हो जाए। अब दोस्तों, सबसे जरूरी चीज आपको जो इस जल में मिलानी है वह है तिल। दोस्तों, तिल का हमारे धर्मशास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। तिल भगवान विष्णु जी के शरीर से उत्पन्न हुए हैं। तिल पापों का नाश करने वाले और कष्टों को दूर करने वाले माने जाते हैं। दोस्तों, आपको इस जल में काले और सफेद दोनों ही तरह के थोड़े थोड़े तिल मिलाने हैं। काले रंग के तिल भगवान विष्णु और पितरों को अत्यधिक प्रिय हैं। काले रंग के तिल अगर आप इस जल में मिलाएंगे तो इससे आपको भगवान विष्णु की असीम कृपा प्राप्त होगी। भगवान विष्णु की कृपा से कष्टों और पापों से मुक्ति मिलेगी। काले रंग के तिल पितरों को भी समर्पित होते हैं। शास्त्रों में यहाँ तक बताया गया है कि जिस भी भोजन की चीज में काले तिल नहीं होते या पितरों के लिए आप कोई दान कर रहे हैं या भोजन निकाल रहे हैं, अगर उनमें काले तिल नहीं होंगे तो वह भोजन पितृ स्वीकार नहीं करेंगे। वह भोजन, वह चीज प्रेत या फिर राक्षस ग्रहण करेंगे। इसलिए पितरों के निमित्त आप कुछ भी भोजन निकालें या दान पुण्य करें, उसमें आपको काले तिल अवश्य ही डालने चाहिए।
काले तिल मोक्ष दिलाने वाले होते हैं और दोस्तों सफेद तिल मां लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है। सफेद तिल से मां लक्ष्मी का पूजन करने से मां लक्ष्मी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं और अपने भक्तों के घर धन धान्य से भर देती हैं। दोस्तों, जल में सफेद और काले तिल मिलाने के पश्चात अब आप इस जल को पीपल वृक्ष पर लेकर जाएं और इस जल को आप पीपल वृक्ष पर चढ़ाएं। पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाते समय आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का मन ही मन जाप करते रहना है। ध्यान रखें, जल चढ़ाते समय पुरुष और महिला सभी को अपना सिर अवश्य ही ढकना है। पुरुष रुमाल से या कैप से अपना सिर ढक सकते हैं और बिना जूते चप्पल पहने आपको यह जल पीपल वृक्ष पर चढ़ाना है। दोस्तों, आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करते हुए जल पीपल वृक्ष पर चढ़ाना है, क्योंकि भगवान विष्णु जी ही पितरों के देव होते हैं और भगवान विष्णु जी का पूजन करने से मां लक्ष्मी भी अत्यधिक प्रसन्न होती हैं। पीपल वृक्ष में भगवान लक्ष्मी नारायण और पितरों के साथ ही समस्त देवी देवताओं का भी वास होता है और इस मंत्र का जाप करते हुए पीपल वृक्ष पर जल अर्पित करने से समस्त देवी देवताओं की कृपा प्राप्त होती है। जल चढ़ाने के पश्चात दोस्तों, जल के पात्र में तिल या शक्कर रह जाए तो उसे आप हाथ से निकालकर जल के स्थान पर पीपल वृक्ष पर चढ़ा दें और इसके पश्चात अब आप पीपल वृक्ष की 8 परिक्रमा करें। ध्यान रखें, आपको क्लॉकवाइज परिक्रमा करनी है। जैसे घड़ी की सुइयां घूमती हैं इसी तरह आपको पीपल वृक्ष के चारों तरफ घूमते हुए परिक्रमा करनी है। अगर पीपल वृक्ष दीवार के सहारे है और चारों तरफ घूमने की जगह ना हो तो आप अपने ही स्थान पर खड़े होकर 8 बार क्लॉकवाइज घूमकर आंख बंद कर पीपल वृक्ष की मन ही मन परिक्रमा करें। दोस्तों, परिक्रमा करते समय भी आपको मन ही मन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते रहना है। दोस्तों, हो सके तो जल चढ़ाने और परिक्रमा करने के पश्चात आप पीपल वृक्ष के पास एक दिया अवश्य ही जलाएं, लेकिन आपको तेल का दिया नहीं जलाना। इस समय आपको एक घी का दिया पीपल वृक्ष के पास जलाना है, क्योंकि घी मां लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है। दोस्तों, अब आप पीपल वृक्ष में विराजमान भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें, भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रणाम करें और समस्त देवी देवताओं को प्रणाम करें और अपने पितरों की आत्मा की शांति की प्रार्थना करें। पितरों को नरक की यातनाओं से मुक्ति दिलाने की, प्रेत योनि से मुक्ति दिलाने की प्रार्थना करें। भगवान से प्रार्थना करें कि प्रभु हमारे पितरों के सभी कष्टों को दूर कर उन्हें सद्गति प्रदान करें और हमें पितृदोष से मुक्ति दें।
इस तरह प्रार्थना करने के पश्चात दोस्तों, अब आप अपने पितरों को प्रणाम करें और पितरों से प्रार्थना करें कि वह अपने कृपा आशीर्वाद सदैव आप पर बनाए रखें और पितृदोष से मुक्ति दें। दोस्तों, इस तरह प्रार्थना करने के पश्चात अब आप भगवान जी और पितरों से जाने अनजाने में की गई सभी गलतियों की क्षमा मांगें। इस तरह पूजन करने के पश्चात दोस्तों, अगर आप शनि दोष से पीड़ित हैं तो शनि देव के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र है ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का जाप करने के पश्चात दोस्तों, अब आप शनि देव को प्रणाम कर जाने अनजाने में की गई गलतियों की क्षमा मांगें और शनि देव की कृपा बनी रहे इसकी आप प्रार्थना करें। दोस्तों, इस तरह आज के दिन पीपल वृक्ष का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही पितरों की भी असीम कृपा प्राप्त होती है, पितृदोष से मुक्ति मिलती है, साथ ही जीवन में चली आ रही परेशानियां खत्म हो जाती हैं, कष्टों से छुटकारा मिलता है और पितरों को भी सद्गति प्राप्त होती है। मां लक्ष्मी की कृपा से घर में चली आ रही पैसों की किल्लत दूर होती है, धन संबंधी समस्या दूर होकर आर्थिक स्थिति में सुधार होता है और घर में सुख समृद्धि आती है। दोस्तों, पीपल वृक्ष का पूजन करते समय आपको कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना है। पीपल वृक्ष का यह पूजन आपको सूर्य उदय होने के बाद और सूर्य अस्त होने से पहले पहले ही करना है, इस बात का ध्यान रखें। और पीपल वृक्ष पर आपने जो दीपक जलाया है उससे आपको आरती नहीं लेनी। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.